हमारे बीच में आशीज भाई जिन्होंने इस मुशारे इस कभी सम्मिलन का आयोजन किया है मैं उनको बड़ी ही शिद्दत से बुलाना चाहूंगा एक मतला एक शेख आशीज भाई आपके लिए कि विसाले यार में रखा हुआ है विसाले यार में रखा हुआ है नजाने दिल को मेरे क्या हुआ है विसाले यार में रखा हुआ है नजाने दिल को मेरे क्या हुआ है खुशी के नाम की बेटी है उसकी खुशी के नाम की बेटी है उसकी मुझे गम नाम का बेटा हुआ है आशीज भाई बहुत बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो एक बार जोड़ार तालिया आप लोग अपने लिए भी और जितने कभी हमारे साथ बैठे होने के लिए बजाईएगा और कुछ शेर कुछ शेर नहीं बोलूँगा अभी मैं सीखने की प्रक्रिया में हूँ कुछ ख्याल है फिर एक इरशाद इरशाद मुक्तक की एक शेर की हम पे बस एक रंग फपता है हम पे बस एक रंग फपता है और वो एक रंग है उदासी का हम पे बस एक रंग फपता है और वो एक रंग है उदासी का और उदासी पे एक दो स्वेर ऐसे लिखे हैं कि मुझसे उदासी मांग लिए मुझसे उदासी मांग ली उसने ये मेरी जायदाद है देता कैसे मुझसे उदासी मांग ली उसने ये मेरी जायदाद है देता कैसे और एक और कुछ शेर की हम सोचे थे कैसी परिया होती है हम सोचे थे कैसी परिया होती होंगी दूर देश में ऐसी परिया होती है और देखा मैंने एक थी चिडिया फिजले में देखा मैंने एक थी चिडिया फिजले में अपने देश में ऐसी परिया होती है देखा मैंने एक थी चिडिया फिजले में अपने देश में ऐसी परिया होती है और एक लड़की जो ख्वाब में मेरे आती है असल में उसके जैसी परिया होती है और हाथ में चूड़ी पाउं में बेड़ी रहती है न जाने कैसी कैसी परिया होती है और एक दो शेरोरकी जील का किनारा और तुम और तुम जहां में प्यास तो बहुत है मगर जहां में प्यास तो बहुत है मगर होटो का किनारा और तो मैं खुली कविताय भी लिखता हूँ तो एक हिंदी की कविता और उसके बाद कुछ मुक्तक लिखाएं, वो सुनाता हूँ. मैं आप लोग क्लासरुम में कभी गये हूँगे, तो जुरू इस बास से रिलेट कर पाएंगे, कि तुम्हारे होटों के ठीक नीचे जो काला तिल है, उसे छुपा कर रखा करो, तुम्हारे होटों के ठीक नीचे वो जो काला तिल है उसे छुपा कर रखा करो जब भी मैं उन्हें देख लेता हूँ ब्रह्मांड का केंद्र मुझे वही प्रतीत होता है और फिर मेरी भुगोल के अध्यापक से लडाई हो जाती है मेरे भुगोल के अध्यापक से लडाई हो जाती है वां-गीत की तरफले तरफ तरनव में कुछ Ehने की कोशिश कर रह Bengal आप लोग आरा विकोशिश कर रहा हूं शुरूंड थैं तो मुं हम है कि पहली बार पढ़ रहा हूँ यहां पर तो एक बार तालियां चाहिए हुआ हुआ के लिए तुम मिले जब हमें जिन्दगी मिल गई एक दिया जल पड़ा प्रोशनी मिल गई हमने की थी प्रतिक्षा बड़ी एर तक हमने की थी प्रतिक्षा बड़ी देर तक तुम जरा साधिक् fatigue हर खुशी मिल गई बार में जिन्दगी मिल गई एक दिया जल पड़ा रोशनी मिल गई अगली बंगतियां की हमने छेडा अकेले था जिस राग को तुम जरासा हसी रागिनी मिल गई और हमको घेरे हुए थी उदासी बहुत तुम से आखे मिली जिन्दगी बहुत तुम मिले जब हमें जिन्दगी मिल गई एक दिया जल पड़ा प्रोशनी मिल गई बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया और आखरी के दो शेर से मैं शुरू करूंगा ख़तम करूंगा और उसके बाद मैं अंस को आवाज दूंगा और कारिक्रम को समाद करूंगा की एक शेर की मुझे मेरे ख्वाब सस्ते लगे उन्हे तो कुछ ख्वाब महंगे बना रहा रहा हूं मेरे कुछाब सचते लगे उन्हें तो कुछ ख्वाब महें बना रहा हूँ और जो लोग फेक कर गए थे मेरी राह में काटे मैं उनके लिए रस्ते बना रहा हूँ क्या बात है बहुत बढ़िया चांदर भी अशना बहुत सुक्रिया दोस्तों